सुप्रवाद सभी छात्रे छात्राओं पिरिय अभी वावक गड़ और इस संस्ता प्रिवार से जुड़े हुए सभी बंदुओं का बालसाधना की इस ऑनलाइन क्लास में मार्दिक अभिनन्दन करता हूं स्वागत करता हूं मैं अनिल कुमार खेदर्ड आज जो आपके सामने अध्याय नमर तीन में पार्ट संट च्छे में जो टोपिक लेकर आया हूं वो टोपिक क्रांतिकारी व्यवस्ताओं से समंदित कुछ बचेवे टोपिक थे कहा जाता कि राज भारत वर्ष के क्रांतिकारियों में एक सर्वसेस्ट क्रांतिकारी रहे हैं उस क्रांतिकारी का नाम है स्याम जी कर्शन वर्मा स्याम जी कर्शन वर्मा एक राजक्रिये स्तर के क्रांतिकारी रहे हैं इनकी कारिये योजनाओं का केंदर बिंदू लंदन का इंडिया हाउस रहा है और इन होने विदेश में रहकर भारतिय क्रांतिकारी विवस्ताओं को एक नया रूप दिया है, एक नई दिशा दिये स्याम जी कृष्ण वर्मा काठिया वाड छेत्र के रहने वाले थे काठिया वाड छेत्र जो है, गुजरात का प्रसिद है, ये गोडों के लिए भी प्रसिद इस्तान रहा है केम्ब्रीज विश्व विद्याले में इन्होंने लंदन में सिक्ष्या प्राप्त की केम्ब्रीज विश्व विद्याले भोत बड़ा विश्व विद्याले था श्याम जी कृष्ण वर्मा ने गुनिस सो पाँच इस्वी में इंडियन होम रूल लीग की स्तानमा की थी इंडियन होम रूल भारतिय सवसासन ग्रह सासन लीग भी कहा जाता है इस इंडियन होम रूल लीग की स्तापना इनों ने लंदन में की थी लंदन ब्रिटेन की राजधानी है और लंदन किस नदी के किनारे बसा हुआ है थेम्स नाम की नदी है उसके किनारे लंदन बसा हुआ है यहां से इन्होंने इंडियन सोशियोलिस्ट पत्तर निकाला इस इंडियन होम रूल लीग के माध्यम से इन होने इंडियन सोशियलिस्ट सोशियोलोजिस्ट नामक पत्तर निकाला तो इंडियन सोशियोलोजिस्ट नामक जो पत्तर था वो इनके दवारा निकाला गया था संच जालित किया गया था गुणी सो पांच में लंदन में इंडिया हाउस की स्तापना की ये भी नहीं के दवारा की गई थी आप से परशन पूछा जाता है इंडिया हाउस कहां है तो इंडिया हाउस लंदन में है इसकी स्तापना किस ने की थी स्याम जी कृष्ण वर्माने की जाता है तो भारतिय सवसासन समीती के रूप से भी इनका उल्लेक किया जाता है गुणी सो छेश्वी के अंत्रगत अपना इस्तान परिवर्तन करके पेरिश चले ले पेरिश किस रास्टर की राजधानी है फ्रांस की पेरिश कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है सेन और भार भारत का पेरिश किसे कहा जाता है तो भारत का जो पेरिश है वो जेपुर को कहा जाता है कि कहा जाता है कि विदेश में रहने वालों के लिए इन होने एक हजार रुपे की छे फ्रारंब की कि जिससे उन करांतिकारियों को जोड़ा जा सके तो एक हजार हजार रुपे की फ प्रशनवर्मा के दुवारा की गई थी इनके दवारा इस्तापित जो इंडिया हाउस था वो एक सर्वस रे संगठन के रूप में उबरा और इसके कई सदसे बने जैसे मदनलाल जो धीगरा था वो इसका सदसे बना था इसी मदनलाल धीगरा ने गुंणिसों नो इस्वी के अंत्रगत करजन वाहिली थे उस करजन वाहिली की क्या की थी हत्या की थी तो उसके कारण इसका नाम आया था दूसरे वेक्ति इसके सदस्ये बने वीडी सावरकर जिनको मैंने आपको अठारासो सत्याउन की क्रांती में भी बताया था कि वीडि सावरकर मोहदय ने 1857 का संग्राम नामक पुस्तक लिखी और इसने दो-दो जो सजा भुगती थी जीवनों की काले पानी सेलूलर जेल में रहे वो इनके सदस्ये रहे और दूसरे हैं लाला हरदयाल हरदयाल का केंदर भिंदू बाद में जो यहां से हटकर बन गया था वो अमेरिका था और इसी लाला हरदयाल ने 1913 इश्वी के अंत्रगत एक पार्टी का अगठन किया उस पार्टी का नाम क्या था गदर पार्टी गदर पार्टी के सचीव थे वो सौन सिंग बखाना थे लेकिन ये तीनों सदस्ये इंडिया हाउस के सदस्ये थे या इनका इंडिया हाउस से समंद्ध था कहा जाता इसके बाद में अगले क्रांतिकारी बने विनाइक दामोदर सावरकर ये विनाइक दामोदर सावरकर का जनम कब हुआ तो आप लिखेंगे 28 मई 1883 स्वी को जनम हुआ था बहंगूर गाउं एक जगे है यहाँ पर और उस बहंगूर गाउं में इनका जनम हुआ था और बहंगूर गाउं किस प्रांत के अंत्रगत आता है महरास्पो में आता है मिनाइक दामोदर सावरकर ने गुन्नी सो एक इसवी के अंत्रगत मेट्रिक प्रिक्ष्या उतीरण की थी कौनशी प्रिक्ष्या उतीरण की थी मेट्रिक की प्रिक्ष्या उतीरण की या मेट्रिक प्रिक्ष्या में इन्होंने अंक के हासिल करते वे ग्यारवी क्लास में हो गए थी फर्ग्यूसन कोलेज में अध्येन के दोरान बाल गंगादर तिलग से हुई जो भारत के उगर राष्टरवादी करांतिकारी थे ये वो वेक्ति थे जिनोंने नारा दिया था सवराज्य मेरा जनम्सिद अधिकारम इसको लेकर रहूंगा उससे इनकी मुलाखात हुई थी बंगाल विभाजन के दोरान अपने साथियों से मिलकर विनाइक दामोदर सावरकर ने मित्तर संगठन का निर्मान किया था तो यानि गुनि सो पांच इस्वी के अंतरगत किसका विभाजन हुआ बंगाल का विभाजन हुआ था और जब बंगाल का विभाजन हुआ तो बंगाल विभाजन के दोरान विनाइक दामोदर सावर कर थे उन्होंने एक संगठन इस्ताफित किया था और उसे संगठन का नाम क्या था मित्र संगठन बनाया था उन्होंने तो मित्र संगठन का गठन किसके दोवारा किया गया था वो किया गया था बालगंगादर जी तिलक के निर्देशनों पर विनाएक दामोदर जी सावर करके द्वारा 1857 की क्रांटी को इन्होंने पर्थम सवतंतरता समर कहा यानि विनाएक दामोदर सावर कर थे उसने अठारा सो सत्यावन की करांती को सवतंतरता का पर्थम समर कहा था या पर्थम समर के रूप में इन्होंने संबोधित किया था भारत में 1877 की क्रांती जो हुई थी उसको भारती ये पर्थम स्वाधिंता संग्राम की संग्या देने वाले जो विक्ती थे उसका नाम क्या था विनाइक दामोदर सावरकर था कहा जाता है कि विनाइक दामोदर सावरकर ने 1906 इस्वी के अंत्रगत अभिनव भारत का गठन किया था 1906 में विनाइक दामोदर सावरकर ने एक दूसरा क्रांतीकारी संग्ठन इस्तापित किया और उस संग्ठन का नाम था अभिनव भारत विनाईक दामोतर सावरकर को क्रांतिकारी गति विधियों में सामिल होने के कारण दो जनमों की सजा सुनाई थी दो जनमों की सजा का मतलब यहाँ पर यह है कि उस समय एक सजा दी जाती थी काले पानी की सजा काले पानी की सजा किसको कहा जाता था अंडमान निकोबार दीब समुव था और अंडमान निकोबार दीब समुव पर शेलूलर जेल थी उसे शेलूलर जेल के अंतरगत जब भेजा जाता था समुद्र के बीच ये जेल बनी भी थी तो उनको आम आदमी से मिलने का मोका भी नहीं मिलता था तो इसलिए इस जेल में जिसको सजा देने का जो प्रावधान होता था उसे दो जनमों की सजा कहते थे यहां से छुट कर उन्होंने समुद्रों में शेंकडो किलोमेटर तेर कर यहां से भागने की कोशिस की थी उन्होंने 1937 इस्वी में ये जेल में से रिया हो गए और इन्होंने भारत विभाजन को रोकने का परसक प्रियास किया था और इन्होंने का कि भारत विभाजन जो है वो एक गलत चीज है तो 1937 इस्वी के अंतरगत ये जेल से रिया हुए वो रिया होने के बाद यानि इनोंने किसको रोकने का भारत जो विभाजन था उस भारत विभाजन को रोकने का बर्शक प्रियास किया था उसे रोकने की इनोंने क्या कि थी कोशिस कि थी दूसरी बात यहां पर आती है और वो आती है बंगाल में क्रांतिकारी अंदोलन तो दूसरे सब्द के रूप में आएगा वो आएगा बंगाल क्रांतिकारी अंदोलन तो बंगाल क्रांतिकारी अंदोलन में आपको जो महतोपून बाते जो जोड़नी है वो क्या जोड़नी है बंगाल में करांतिकारी गतिविधियों का सुत्रपात सिरी वीपी मिस्रा ने किया था यानि बंगाल छेत्र में जो क्रांतिकारी गतीविधियां थी बंगाल छेत्र में क्रांतिकारी गतीविधियां ये जो गतीविधियां जो थी क्रांतिकारी उनका संचालन जो किया था वो सिरी वीपी मिस्रा ने किया था तो सिरी वीपी मिस्रा थे, वो इनके प्रमुख संचालत थे बंगाल छेतर का क्रांतिकारी संगठन और वो क्रांतिकारी संगठन था उसका नाम क्या था? उस क्रांतिकारी संगठन का नाम अनुसिलन समीति था क्या था? अनुसिलन समीति उस संगठन का नाम थे इस क्रांतिकारियों का उद्दे से क्या था इस संगठन का प्रमुक उद्दे से बंगाल विभाजन को रद करवाना था तो यहां मैं एक बात और बता दू कि बंगाल विभाजन किस ने किया था लाड़ करजनने किया था कभ किया था 1905 तारिख कितनी है 16 अक्टुमبر उन्होंने बंगाल का विभाजन करते समय क्या कहा था कि मैं बंगाल का विभाजन इसलिए कर रहा हूँ कि बंगाल एक बड़ा प्रांट है उसमर सासन नहीं चला जा सकता लेकिन अगर हकीकत में देखी जाए तो उसकी मानसिक्ता कुछ और थी वो बंगाल को दो भगों में बाटना चाता था कि वही एक मुस्लिम बंगाल बने और एक हिंदू बंगाल बने इसलिए बंगाल विभाजन का इनके दोवारा विरोध किया गया 1905 में वारिंद घोस ने बहानी मंदिर नामक पुस्तक में क्रांतिगारी गती विधियों का विस्तरित धेन किया है किया विस्तरिता से उसको बताया गया है तो यानि 1905 इस्वी क्रांतिकारी का नाम वारिंद घोस और वारिंद घोस नामक क्रांतिकारी ने जो पुस्तक लिखी थी उसका नाम था बावानी मंदिर और उन्होंने बंगाल छित्र की तुरांती कारीगती विधियों का भोती सर्वस्रेश की उपसे क्या किया है उलेख किया है तो बंगाल विभाजन कब हुआ 16 अक्टुम्बर 1905 किस ने किया करजन ने किया था दहारमी का अधार पर किसको बाटा था दहारमी का अधार पर बंगाल को बाटा था अधार पर उसको बाटा गया था तो यानि 16 अक्टुम्बर 1905 को बाटा उसका विरोध किया वारिंद घोस ने अपनी पुस्तक बावानी मं युगांतर और संध्या नामक पत्रिकाओं में अंग्रेज विरोधी विचार धारा को प्रस्तुत किया, यानि दो पत्रिकाओं और आएंगे आपकी, एक आपकी आएगी युगांतर और युगांतर के साथ एक पत्रिकाओं और आएगी संध्या, ये दो पत्रिकाओं थी, उ उस विरोधी विचारधारा को विस्तरित किया गया था या अंग्रेज विरोधी विचारधारा को बड़े इस्तर पर डिखाया गया था तो कहा जाता है कि यही घतना करम उनकी क्रांतिकारी गति विजियों का प्रमूख आधार बना था तो यह आपकी कक्साद 10 के टोपिक में आपकी मादिमिक शिक्षा बोर्ड की बुक में ये टोपिक आपके क्रांतिकारी गति विजियों में दिये हुए अब अगला टोपिक आपका जूड़ सुरू होता है और उस टोपिक का नाम है किसान अंदोलन देखो पहले आपने कुछ विद्रो पढ़े फिर क्रांतिकारी पढ़े और अब आपका टोपिक होगा किसान अंदोल कहा जाता समराजेवादी प्रसार की मानसिक्ता अंग्रेज यहां व्यापार करने के लिए आये लेकिन उन्होंने समराजे का क्या किया समराजे का विस्तार किया और समराजे के विस्तार किया भारत में जब उन्होंने अनेक सक्तियों के संप्रक में आए किसी से परतेक संप्रक हुआ तो उस संप्रक का समराज विस्तार के दोरान क्या हुआ संप्रक हुआ और जब यह संप्रक हुआ था तो उस संप्रक में कुछ कर्शक वरग जुड़ा था और कर्शक वरग के साथ कुछ आदिवासी वरग जुड़ा आदिवासी वरग और कर्षक वरग पर इनके समराजे विश्तार का सीधा प्रभाव देखा गया लेकिन जब बिर्टी स्रकार समराजे वादी विवस्ता में कर्षक और आदिवासी जो खेती हर किसान थे उन किसानों के साथ अपमान जनक विवहार किया करों का उन पर भार लादा गया अतेदिक करिन पर थोपे गए जिसके कारण उनके अन्याई के खिलाप एक जुठ होकर वो जंग शुरू की थी उस सभी जंगों को एक साथ आप किसके नाम से जानते हो किसान अंदोलन के रूप में आप प्रस्तुत करते हो कहा जाता है भारतिय किसान जागिरदार साहुकार और व्यापारियों का सोशन था भारत का जो किसान था वो किसान तीन चीजों से काफी वरग तीन वरगों से प्रभावित था वो तीन वरग कोन थे जमिदार थे जमिदारों के साथ कोन थे साहुकार थे साहुकारों के साथ कोन थे व्यापारी थे तो जम्मिदार, साहुकार और व्यापारी ये तीन वरग थे इन तीनों वरगों से प्रभावित कोन था किसान प्रभावित था ये तीनों वरग थे वो उस समय किसान का सोशन कर रहे थे अंग्रेजों द्वारा बनाए गए जो परजीवी वरग बिचोलिया वरग अत्यतिक लोपी भ्रस्ट साहुकारों ने मिलकर किसानों को और गरीब बना दिया ये तीन वरग तो पहले भी थे जो किसानों का सोशन कर रहे थे लेकिन अंग्रेजों ने एक तो बनाया परजीवी विचोलिया बनाया जो अंग्रेजों के बीच में और किसानों के बीच में था एक जो लोपी और भ्रस्ट जो साहुकार थे जो सूत का काम करते थे सूत का मतल गरीब बना दिया था या किसान को गरीबी की दास्ता में धकेल दिया था इसलिए एक जुट होकर भारत के किसान अंदोलन शुरू हुए थी भारतिये किसान अंदोलनों के अनेक कारण थी लेकिन उसका पहला कारण था अंग्रेजी सासन की प्रसासनिक भूराजस्वे नीतिय देखो आग्रेजोंने तीन नीतियां बुरा जशले कि लगाई थी एक तो इस्ताई बंदोबस्ट ये इस्ताई बंदोबस्ट सत्रासो तिराण में लोर्ड करनवालिस तूसरी रेतवाडि तो रेतवाडि बंदोबस सत्रासो निनाण में धौम समूनरो थोम से मून रो और माहलवाडी ये माहलवाडी बंदोबस लगाई 1813 वारेन हैस्टिंग ये चलाई थी और इन तीनों प्रथाओं के माद्यम से उस समय के किसान का तेदिक शोशन हुआ किसान प्रथेदिक अत्याचारों हुए थे उन अत्याचारों के विरुदे उन्होंने एक साथ एक दहुनी में उनका विरुद किया था दूसरा किसान अंदोलन का कारण था बार बार अकाल पढ़ना एक तरफ प्रकरती उनके पिछे थी और बार बार रंबे अकाल पढ़ रहे थे तो बार बार रंबे अकाल पढ़ना भी उनकी मजबूरी थी कि वो कर देने में सक्सम नहीं ही थे कर नहीं दे पा रहे थे उसके का इसके कारण ये था जमीदार वरग और सामन्त वरग जो था इस सामन्त वरग और जमीदार वरग का मुख्य कारिय करवसूल ना था यानि इनका मुख्य कारिय क्या था करवसूल ना था और ये जो करवसूलते थे जमीदार वरग से और सामन्त वरग से तो उनके साथ कुछ एम आये गए दूसरी उस समय किसान थे वह अन्पड थे तो व्यापारी दूसरे नमर पर साहुकार जम्मिदार यह अनिक व्यक्ति थे व्यापारी थे साहुकार थे जम्मिदार थे इन तीनों वर्गों ने मिलकर क्या करें जब खिसान को जब ब्याज पे देते थे या उनको जब पैसे दिये जाते थे करसी दिन के रूप में तो उनके जुठे दस्तावेज बना लेते थे और जुठे दस्तावेज बना के उनकी जो जैसे मकान होता था गाड़ी होती थी बै तस्तावेजों में क्या होता था? इन तस्तावेजों में मकान, गाड़ी, गाड़ी के साथ क्या आएगा? बैल, वे खेती की जमीन, वे जमीन गीरवी रख लेते थे, और जब यानी वो कर लेते थे तो उनका इसाब जोड़ देते थे, इसलिए वहाँ पर किसानों ने उनकी बगावत कर दे, करवसुली, मालों की जब वो कर लेने के लिए जाते थे, तो एक तो सब्दा आगया करवसुली, दूसरी पूरन अदाईगी न होने पर, पूरन अदाईगी न होने पर, कि या तो करवो पूरा नहीं दे पाते थे, या जिट स्टमें वो करवसुली करते थ तो उस समय जो एमानस्विक विवहार करते थे यह उनकी नारियों के साथ या किसानों के साथ उनके सामाज के साथ परिवार के साथ एमानस्विक विवहार करते थे मानुस्विक विवहार जो मनुस्य की गन्ना में ना हो उसे एमानस्विक करते हैं जो एक इनसानियत को सरमसार करने वाला विवहार होता है उसको ऐमान स्विक विवहार के रूप में जाना जाता है अंग्रेजी सरकार दोवारा व्यापारिक पसलों की बाद देता भी एक इसका कारण था देखो उस समय खादान पसले थी उसको किसान रोक लेता था लेकिन अंग्रेजी सरकार ने व्याप पदाब जैसे नील के लिए पर था लगाएती तींए कठीया पर था का मतलब क्या होता था अपनी मूल परथा के उपर तीन-चोथाई भाग में निल्ग में उन्यों होती थी उसके तीन-चोथाई भाग पर उसка ये इहास के अंतरगत, जो सर्वस्रेश्ट किसान अंदोलन की शुरुवात जहां से मानी जाती है, वो नील किसान अंदोलन है। गोविंदपुरा तो नादिया छेत्र और गोविंदपुरा जो छेत्र हैं वो नील छेत्र या बंगाल छेत्र में सामिल होते हैं इस किसान अंदोलन की सुरुवात कब हुई थी अठारा सो गुनसट इस्वी में हुई थी इस किसान अंदोलन के नेता कौन थे तो इस किसान अ किसान अंदोलन के नेता थे दिगंबर विश्वास और विश्णु विश्वास इस किसान अंदोलन को दो पुस्तकों ने भोत रोचकता प्रदान की थी दो पुस्तकों ने इसको नई गती प्रदान की थी पहली पुस्तक जो थी वो हिंदू पेट्रियाग थी कौन सी थी दीन बंदू मित्रा थे और दीन बंदू मित्रा थे उस पुस्तक का नाम था नील तरपाण यानि इन दोनों पुस्तकों में उस समय के किसान अंदोलनों का जिकर हुआ है। जब ये नील की खेती नहीं करना चाते थे तो ये मांग बड़े इश्तर प्रोग।। इस बात का निप्टारा करने के लिए 1860 हिस्वी के अंत्रगत एक आयोग का गठन किया गया था। उस आयोग का नाम था नील आयोग। उसायोग का नाम क्या है नीलायोग नीलायोग ने सुझाव दिया यानि उन्होंने सुझाव दिया कि इस अंदोलन को कैसे रोका जा सकता है किसानों से वारतालाब की जाए जब तक किसानों के बीच वारतालाब नहीं होगी तो बिर्टिस राज्ये के व्यापारिक फाइदा भी नहीं हो सकता उनके बीच में अगर यह इस तरीके के विवाद चलते रहे तो आने वाले समय में बड़ी समस्या हो सकती है इसलिए आंदोलन को एक थोड़ा सा यह कह सकते हो अवरोत तकता मिली कुछ रुकावट इस छेत्र में इस आंदोलन में अनुसासन एकता और संगठन की बहावना को साहिता मिली लेकिन जब नीलायोग को मजबूर होके सुझाव देना पड़ा तो पहला अंदोलन था जिसमें किसानों में एकता संगठन की एक नई मिसाल हुई अनुसासन से अंदोलन के संचालन की एक नई सीख मिली तो सारी चीजे जो थी उन पर एक नया एक आयाम मिला एक विवस्ता का संचालन हुआ ये था आपका नील किसान अंदोलन आगे चलके इस नील को हम एक नए रूप मे लेकिन यहां पर जो आपका उलेख है वो इस तरीके से आता है। इसके बाद में 1815 इस्वी और 1815 इस्वी के अंत्रगत दक्षिन के विद्रों के रूप में आप पढ़ते हो। दक्षिन का जो विद्रों 1815 इसका जो मुख्य कारण जो रहा है। वो मुख्य कारण क्या रहा है अत्यदिक भूमिकर यानि अत्यदिक क्या था भूमिकर था क्योंकि भूमिकर ज्यादा होने की वज़ास से उत्पातन से ज्यादा लागत जबानी शुरू हो जाती है या किसान को उसकी मैनत का सही मौावजा नहीं मिल पाता है तो वो अन्याय क खिलाब खड़ा होता है कपास के भाव कम थे क्योंकि दक्षिनी छेतर में ज्यादा काली मिटी थी और काली मिटी थी तो कपास की खेती ज्यादा होती तो कपास की खेती के वाजिब दाम नहीं मिलना वाजिब पैसे उसके अंत्रगत उसको नहीं मिलते थे मारवाडी और गु गुजराती साहुकार जो थे उन साहुकारों का जो लेखा विवरन था ये लेखा विवरन क्या होता है कि उस समय लिखा पड़ी रखते थे कि कितना कराया कितना बकाया राई साल राजस्वा में क्या वर्दी हुई किसानों से क्या हमें मिला है ये सारी चीजों का एक विवरन होता था और उस वीवरण में क्या कर देते थे हेरा फेरी कर देते थे कि कम लिख देते ज्यादा ले ले लेते तो इस तरीके से भी ये बड़े इस तर पर आंदोलन हुआ था अनपड किसानों से जाली अस्ताकसर लेके मकान दुकान और जमीनों का धिकरन कर लेते थे और जो या उनके मकान और जमीन के अलावा यानि कि उनकी जो दुकाने होती थी, उन दुकानों को क्या कर लेते थे, अधिगरीत कर लेते थे, उन पर कपजा कर लेते थे, उनको अपने अधीन कर लेते थे, इस तरीके से बड़े इस्तर के उपर यह अंदोलन शुरू हुआ, लेकिन क नहाज आता है 1889 स्वी के अंत्रगत इन सभी मामलों को बढ़ता देख बिर्टिस सरकार ने सोचा कि इसमें हमारे नेक जो हित हैं उनको आगहात पहुँच रहा है इसलिए 1889 स्वी में करसक रहात अधीनियम पारित हुआ कुन सा अधीनियम पारित हुआ करसक रहात अधीनियम पारित हुआ या पारित किया गया उसके अंत्रगत जिसके सुझाव पर किसानों दवारा रिन न लोटाने पर ने तो गिरपतारी होगी और नहीं उनको जेल में बंद किया जा सकता है तो यानि 1889 करसराहत अधीनियम बना इसके अनुसार दो बाते कही गई अगर करसक रिन नहीं दे पाएगा दे पाएगा अगर करसक रिन नहीं दे पाएगा तो उसको ने तो जेल होगी और नहीं उसकी क्या होगी गिरपतारी होगी कि वो करमे आगे भी हो सकता है या उनको किसी तरीके से एमान स्विक्ता का सामना नहीं करना पड़ेगा ये बात उसके अंत्रग कही गई थी तो कहा जाता है कि कर्षक रहात अधीनियम के दुवारा सेज साउकारों की जो लेखा विवरन थे हेरा भेरी थी उनकी जो यानि इस तरीके की विवस्ता थी उनसे उन्हें मुक्ति मिली थी तो ये आपके दो किसान अंदोलन हुए आगा में टोपिक के बारे में ह और यानि युगांतर और संध्या नाम की पत्री का आपको बंगाल के विभाजन में याद रखने हैं फिर ये जो कारण है आपको अपने नोड़सों में बहुत अच्छे तरीके से इनको तयार करने हैं रेतवाडी इस्ताई बंदोबस्त वाले जो नाम है ये भी आपको त घुन द। इनमें जैसे कई पर सदिते वरजाटिय लीन से होंग्रूर लीग आता है द। इनको बहुत अछे परिके से त्यार करोंगे वह मैं जहां तक साचता हूं सभी मेरे और हर देगद चात्रों के बात समझ में आई है, आप इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें, आप इस सेनल को भी अपनाएं और अपने मित्रों तक भी पहुंचाएं, मैं मेरे विद्याले संस्ता निर्देशक मोहदे और संस्ता परधानोरी बेरी टीम की और से, आप सभी के प्रि क्लास में हम आगे और पढ़ेंगे, तब तक के लिए मैं आप से विदा चाता हूं, और हम नई क्लास में पढ़ेंगे, सभी बेटे बेटियों से और छात्रों से निवेदन है, कि वो अपनी पढ़ाई को सुचारू रूप से और विवस्तित रखें, अब हम आपनी क्लास म मिलेंगे, जे हिंदे